हाय फ्रेंड, स्वागत है हमारे इस YouTube channel satish chauhan study point में। तो दोस्तों, आज हम लोग हिंदी कक्षा बारह पद्य में साहित्यिक जीवन परिचय पढ़ेंगे, जो बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो डेट आ गई है दोस्तों, तो लग जाइए पूरे जोश के साथ, जलवे दिखाइए अपने। तो चलिए, हिंदी कक्षा बारह में पद्य साहित्य में जीवन परिचय पूछा जाएगा, जो पाँच नंबर का आएगा, तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, हमने लिया है mahadevi varma का जीवन परिचय। ये पाँच नंबर में पूछा जाएगा, आपको पूछा जाएगा mahadevi varma का जीवन परिचय, साहित्यिक जीवन परिचय एवं रचनाएँ लिखिए। तो चलिए देखते हैं। देखिए, mahadevi varma का जन्म 1907 ईस्वी में फर्रुखाबाद में होली के दिन हुआ था। इनके पिता गोविंद प्रसाद वर्मा भागलपुर के एक कॉलेज में प्रधानाचार्य थे। इनकी माता हेमरानी विदुषी धार्मिक महिला थी और नाना ब्रज भाषा के अच्छे कवि थे। महादेवी जी पर इन सभी का प्रभाव पड़ा और अंततः अर्थात इस कारण से वे एक प्रसिद्ध कवित्री, प्रकृति एवं परमात्मा की उपासिका एवं सफल प्रधानाचार्य के रूप में प्रतिष्ठित हुई, यानी प्रसिद्ध हुई। इनकी प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में और उच्च शिक्षा प्रयाग इलाहाबाद में हुई। संस्कृत से एम ए उत्तीर्ण करने के बाद ये प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्रधानाचार्य हो गई। इनका विवाह नौ वर्ष की अल्पायु में हो गया था, परंतु कुछ वर्ष बाद इनका दाम्पत्य जीवन सुखी नहीं रहा, जिसके कारण इन्होंने अपने दाम्पत्य सुख का त्याग कर दिया। ये उत्तर प्रदेश विधान परिषद की मनोनीत सदस्य भी रहीं। इन्हें पद्म भूषण तथा हिंदी साहित्य सम्मेलन ने सेकरिया पुरस्कार तथा मंगला प्रसाद पारितोषिक सम्मान दिया था। ये साहित्य में इनका अहम योगदान है। उन्नीस सौ तिरासी में भारत भारती तथा ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये बहुत ही विशेष रहा इनके जीवन का। और 11 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी में इनका स्वर्गवास हो गया। तो यह रही उनकी पूरी जीवन गाथा यानी साहित्यिक परिचय। ठीक है दोस्तों, तो अब रचनाएँ देखते हैं। देखिए, रचनाएं में है निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्यगीत, दीपशिखा, यामा और अतीत के चलचित्र। तो दोस्तों यह रचना है, इसमें से आप दो तीन भी लिख देंगे तब भी आपका पाँच नंबर पक्का है। ठीक है दोस्तों, तो इन्हीं बातों के साथ हमारी वीडियो आज तक यहीं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करिए। और चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि बोर्ड एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए हमारी आने वाली सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप अपने परीक्षा में अच्छे स्कोर कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।